दोस्तों, भारतीय टीम 10 नवंबर को एडिलेड ओवल के मैदान पर इंग्लैंड के खिलाफ सेमीफाइनल मुकाबला खेलेगी। Team India ने ग्रुप दो के में टॉप पे रहते हुए सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया है। सेमीफाइनल मैच के लिए कप्तान रोहित शर्मा कोई कमी नहीं छोड़ना चाहेंगे। इसके लिए वह playing 11 में बदलाव कर सकते हैं। आइए जानते हैं कि सेमीफाइनल मुकाबले में कैसी रहेगी Team India की playing 11. दोस्तों, बांग्लादेश और जिम्बाब्वे के खिलाफ के राहुल ने शानदार प्रदर्शन किया था। उन्होंने दोनों ही मैचों में तूफानी हाफ़ सेंचुरी लगाई थी। ऐसे में उनका कप्तान रोहित शर्मा के साथ ओपनिंग करना बिल्कुल तय लग रहा है। ये दोनों ही बल्लेबाज बड़े मैच के खिलाड़ी हैं और अपना दिन होने पर किसी भी गेंदबाजी आक्रमण की धज्जियाँ उड़ा सकते हैं। वहीं दोस्तों, नंबर तीन पे हमें विराट कोहली का जलवा दिखेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि भारत के लिए नंबर तीन पर सुपरस्टार बल्लेबाज विराट कोहली उतरेंगे। नंबर तीन पर वह भारत के लिए सबसे भरोसेमंद बल्लेबाज हैं, जबकि नंबर चार पे हमें सूर्य कुमार यादव दिखेंगे। सूर्य कुमार यादव को नंबर चार की पोजीशन के लिए मौका मिल सकता है। इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में वह गेंदबाजों की खूब धुनाई कर रहे हैं और वह अब तक मौजूदा वर्ल्ड कप में तीन अर्धशतक भी लगा चुके हैं। वहीं नंबर पाँच पर स्टार ऑलराउंडर हार्दिक पांड्या को जगह मिल सकती है। वह कातिलाना गेंदबाजी और धाकड़ बैटिंग में माहिर प्लेयर हैं। जबकि नंबर छः पे दोस्तों हमें दिनेश कार्तिक को जगह मिल सकती है। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि ऋषभ पंत इस मुकाबले में रोहित शर्मा के चयन में नहीं आएँगे। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें कि रोहित शर्मा इस मुकाबले के लिए ऋषभ पंत को नहीं चुनेंगे। तो दोस्तों, ऐसे में अगर हम Team India की पूरी playing 11 बताएं तो आपको बता दें कि Team India में कप्तान रोहित शर्मा के अलावा के राहुल, विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, हार्दिक पांड्या, दिनेश कार्तिक, अक्षर पटेल, रविचंद्रन अश्विन, भुवनेश्वर कुमार, अर्शदीप सिंह और मोहम्मद शमी हमें खेलते नजर आएंगे। दोस्तों, हमारे हिसाब से भारतीय टीम की प्लेइंग यही होने वाली है।